मुंबा देवी मंदिर की तस्वीरे हैं ये बता देना जरूरी है दर्शकों को सबसे पहले सिद्धी विनाये गए गडपती बपा का अशिरवाद देवेंदर फर्णवीज ने लिया और मुंबा देवी मंदिर अप पहुँच गए हैं और उनके चेहरे की मुस्कुराहत यान अपने सहयोगियों का साथ छोड़ना देखा वो देवेंदर फर्णवीज जो मुख्यमंत्री पाद के दाविदार थे लेकिन उप मुख्यमंत्री के तौर पर संतोश करना परा दो हसार बाइस में जब एकनाश शिंदे को मुख्यमंत्री बनाये गया वो देवेंदर समन्विया उन्होंने महायूती में गढ़ा उसी का नतीजा है कि महायूती ने प्रचंड जीत महाराश में हासल की 230 सीटे महायूती ने हासल की और 132 सीटे भारते जनता पार्टी ने अपने बलबूते पर हासल की वो वक्त आज जरूर याद आता है जब 2024 के लोकसभा संगटन में काम कर ना चाते थे लेकिन केंद्र का हाथ देवेंदर्फणवीस पर लगातार रहा केंद्र के दरस piss से लगातार उनको ये मैसेश दिया गया कि आप सरकार में रहेंगे तो महयूती कि सरकार के साथ चल पाएगी और एक बाल फिर देवेंदर्फणवीस केंदर की बात मानी वो उक्मुख्य मंत्री बनी रहे लेकिन संगठन में काम किया रस से और संगठन के बीच में जो दूरी आई थी वो समन्वे जो है देवेंदर 25 ने बैठाया और उसी का नतीजा है कि 132 विधायकों के साथ बीज़पी सबसे बड़ी पार्टी बने काथ दूरी बने कि अधिए अधिए और माता रानी का जब आश्रवात लेने के लिए देवेंद्र फण्वीज पहुंचे हैं तो आप इसे जरा उन माओं के आश्रवाद से भी जोड कर देखिए उन बहनों के आश्रवाद से भी जोड कर देखिए वह बहने जनोंने लाटले बहन योजना की इस योजना के उपहार फ़रू उपजीत का आश्रवा पहुंचे हो जिस बात का विक्र मेरी स्वयोगी प्राचे कर रही थी कि बीते ग्यारा सालों में उन्होंने बहुत सारे राजनीते को उतार चड़ाव देके उनका सामना दो बड़ी ताकतों से था एक जो महराश्री की राजनीती के चानकिया कहे जाते रहे शरत पवार और द थोड़ा भी घबराए नहीं और उसकी परिनिती यह हुई कि आज हिंदुत्व की विजय पताका बीजेपी के हाथ में पूरी ताकत और उर्जा के साथ थामे हुए देवेंद्र फंडीस दिखाई देते हैं